मित्रों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे। हम आपके लिए सीटेट पेपर द्वितीय भाषा द्वितीय के पेपर के साथ फिर से हाजिर हैं। जिन अभ्यर्थियों ने पेपर द्वितीय में भाषा द्वितीय हिंदी को अपने पेपर में चुना है वह इस प्रश्न पत्र को अंत तक जरूर देखें। हम इस पेपर को हल करेंगे और आप अपने प्रश्नों के उत्तरों को मिला सकते हैं। देखिए, यहाँ पे सबसे पहले एक सौ इक्कीस से एक सौ अट्ठाईस तक एक गद्यांश दिया गया है, जिसमें सबसे पहला प्रश्न है, धन उपार्जन में संधि करने पर शब्द बनेगा। तो यहाँ पे संधि करने पर शब्द बनेगा धनोपार्जन, तो दूसरा ऑप्शन सही होगा। आज पूरा जीवन दर्शन बदल गया है, उक्त कथन का आशय है। तो यह कथन गद्यांश के हिसाब से इसका मतलब है आज जीवन के प्रति दृष्टिकोण में बदलाव आ गया है। दूसरा ऑप्शन यहाँ पे सही है। अगला है, प्राचीन काल में जीवन का वास्तविक लक्ष्य क्या माना गया था? तो प्राचीन काल में जीवन का वास्तविक लक्ष्य नैतिक और आध्यात्मिक विकास माना गया था। यह पैसेज के जघन्य शब्द का अर्थ नहीं है, तो यहाँ पे जघन्य का अर्थ नहीं होगा। तीसरा ऑप्शन त्याग देने योग्य। हमारे मानवीय संबंध पीछे छूटने का कारण है धन कमाने की अंधी दौड़। मानसिक तनाव की व्याधियों का कारण लेखक ने क्या माना है? किसी भी प्रकार धन कमाने की इच्छा। उस शब्द युग्म को पहचानिए जो शेष से भिन्न हो। तो शेष से भिन्न है चोरी डकैती, बाकी अन्य विलोम है उचित अनुचित, सत्य असत्य, न्याय अन्याय और चोरी डकैती लगभग समानार्थी शब्द है। किस दौड़ को अंतहीन माना गया है? किसी भी प्रकार धन जोड़ने की दौड़ को अंतहीन माना गया है। एक और पैसेज यहाँ पे एक सौ उनतीस से एक सौ पैंतीस तक। इसका पहला सवाल है, सुख साधन का विग्रह और समास होगा। तो सुख साधन का विग्रह और समास होगा सुखों के साधन, तत्पुरुष समास।
वह अशिक्षित शिक्षित व्यक्ति से अच्छा है जो दयालु और सच्चरित्र हो। यह पैसेज के हिसाब से आंसर है। उच्च शिक्षा की विशेषता नहीं है, तो गद्यांश के हिसाब से उच्च शिक्षा की विशेषता नहीं है अनुत्तरदायी बनाना। अधिकारों और कर्तव्यों के विषय में सुशिक्षित व्यक्ति दोनों का बराबर ध्यान रखता है। हमारे कुछ अधिकार और कुछ कर्तव्य भी हैं। उपयुक्त वाक्य किस प्रकार का है? तो उपयुक्त वाक्य है संयुक्त वाक्य, क्योंकि इसमें और योजक जुड़ा हुआ है और जहाँ पे योजक जुड़े होते हैं वहाँ पे संयुक्त वाक्य होता है। अगला प्रश्न यहाँ पे, कौन सा शब्द अन उपसर्ग से नहीं बना है? तो यहाँ पे अन उपसर्ग से नहीं बना है अनुपम, बाकी सारे अन उपसर्ग से बने हैं। अन प्लस पढ़, अन प्लस उपयोग और अन प्लस उपकार। तो अनुपम यहाँ पे अन उपसर्ग का शब्द नहीं है, इसलिए यहाँ पे पहला ऑप्शन सही होगा। मनुष्य तभी सुखी कहा जा सकता है जब उसे आत्मिक ज्ञान हो। तो ये गद्यांश के हिसाब से आंसर है। अगला है, पाठ से तीनों प्रकार की संज्ञाओं के उदाहरण खोजकर लिखिए। अभ्यास प्रश्न डैश का उदाहरण है। तो यह है संदर्भ में व्याकरण। उच्च प्राथमिक स्तर पर बच्चे की भाषा क्षमता का आकलन करने की दृष्टि से सबसे कमजोर प्रश्न है। लेखक ने अपने जीवन की किन दो घटनाओं को महत्वपूर्ण बताया है? तो यह सबसे कम महत्वपूर्ण प्रश्न होगा। हिंदी भाषा शिक्षक के रूप में सर्वाधिक महत्वपूर्ण है। इसका सही आंसर होगा साहित्यिक संगोष्ठियों में भागीदारी। भाषा शिक्षण के संदर्भ में सतत और व्यापक आंकलन के लिए सर्वाधिक महत्वपूर्ण बिंदु है बच्चों के भाषा प्रयोग का निरंतर अवलोकन। आठवीं कक्षा में मुदित पढ़ते समय परेशानी का अनुभव करता है, संभवतः मुदित डैश से ग्रस्त है। डिसलेक्सिया यानी पठन विकार डिसलेक्सिया से संबंधित होता है। अगला है, प्रारंभिक स्तर पर हिंदी भाषा की पाठ्यपुस्तक का निर्माण करते समय इस बात का ध्यान रखा जाए कि पाठ कुछ पूर्व निर्धारित संदेशों को पहुंचाने के उद्देश्य न रखते हों। बच्चों में पठन के प्रति रुचि जागृत करने के लिए पाठ्यपुस्तक के अतिरिक्त डैश सामग्री का विकास किया जा सकता है। मूल्य परक। भाषा की नियमबद्ध प्रवृत्ति को पहचानना और उसका विश्लेषण करना उच्च प्राथमिक स्तर के भाषा शिक्षण का एक डैश उद्देश्य है। महत्वपूर्ण उद्देश्य। कक्षा आठ के बच्चों की पठन अवबोधन क्षमता का विकास करने में सहायक है नाटक का मंचन। उच्च प्राथमिक स्तर पर बच्चों के भाषा विकास की दृष्टि से सबसे कम महत्वपूर्ण है श्रुति लेखन। परिचर्चा, संवाद अदायगी और सृजनात्मक लेख बच्चे के भाषा बच्चों के भाषा विकास के लिए सही है, लेकिन श्रुत लेखन में बच्चे को बोलने का मौका नहीं मिल, इसलिए यह सबसे कम महत्वपूर्ण है। तो श्रुत लेखन यहाँ पे सही आंसर होगा। अगला है पढ़ने का संबंध डैश से है। तो पढ़ने का संबंध है अर्थ से। उच्च प्राथमिक स्तर पर हिंदी भाषा की पाठ्यपुस्तक पुस्तकों में अन्य विषयों के पाठों को स्थान देने का एक महत्वपूर्ण उद्देश्य है हिंदी की पाठ्यपुस्तक को समावेशी बनाना। बच्चों में जन्मजात भाषिक क्षमता होती है। इसका एक शिक्षा शास्त्रीय पक्ष यह है कि पर्याप्त अवसर मिलने पर बच्चा नई भाषा आसानी से सीखेगा। वाणी अस्थायी होती है और डैश भाषा की तुलना में काफ़ी तेज़ी से बदलती रहती है। लिखित भाषा। उच्च प्राथमिक स्तर पर भाषा सीखने का एक महत्वपूर्ण उद्देश्य है पठित सामग्री का तार्किक विश्लेषण करना। तो इस तरह से सीटेट पेपर दो भाषा द्वितीय हिंदी का यह भाग यहीं समाप्त होता है। इस पेपर के अन्य भाग भी हम आपके लिए जरूर लाएंगे। यदि आपके उत्तर हमारे उत्तर से भिन्न है तो हमें comment बॉक्स में बताइए कि आपका उत्तर हमारे उत्तर से भिन्न क्यों है, कारण सहित बताइए। यह वीडियो आपको कैसा लगा, हमारे उत्तर आपको कैसे लगे, हमें ज़रूर बताइए। इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए। यदि आप अभी तक हमसे नहीं जुड़े हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को ज़रूर दबाइए, जिससे हमारे वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो मिलते हैं सीटेट के इस पेपर के अन्य भाग के साथ। हमसे जुड़ने और वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।